आज समण संग को दोबारा से जानकारी लाने के काम का जो हम काम कर रहे हैं सारे मिलके दोबारा से लोगों को याद दिलाने का जो काम कर रहे हैं और बताने का काम कर रहे हैं कि हम समण हैं ये भारत समणों का है उसको आज साम को दो साल पूरे हो जाएंगे ये दो साल जो हमारी जूम की मीटिंग है उसके दो साल हैं पर जो समण लोगों का जगाने का काम है वो काफी दूनों से चल रहा है उसको आप समझ सकते हैं कि वो 2000 के बाद से लगबग चल रहा है और अब परिस्तितियां ऐसी बनी हैं कि लोगों को चाहे या ना चाहे उनको समझ संग के वारे में सुनना पड़ेगा समझ संग के वारे में जानका लेनी पड़ेगी कि अब समर संग के अलावा या अपने संग के अलावा हमारे पास में अपने विकास, अपनी सुरक्षा और अपने सुख के लिए कोई भी रास्ता बचा नहीं है ये जो समर सब्द है ये समर सब्द बड़े कमाल का सब्द है आप इसको कह सकते हैं कि मैजिकल सब्द है चमतकारी सब्द और जो लोग गौड में यकीन करते हैं, इस्वर में यकीन करते हैं, किसी ऐसी सक्ती में यकीन करते हैं जो हर चीज को बदल सकती है तो ये समर्सब्द वही है, हमारे लिए ये समर्सब्द हर ताले की चाबी है अगर हम पुराना इत्यास इत्यास से पहले यानि इत्यास से पहले भी एक इत्यास बताया जाता है जो कालपनिक है या जिसके कहीं कहीं थोड़े बहुत चिन्न मिलते हैं पूरी कहानिया नहीं मिलती हैं उसको इत्यास से पूर्व का इत्यास बोलते हैं इंसेंट हिस्ट्री तो उसके हिसाब से अगर देखें पूरी दुनिया में और खास्तोर से भारत के हिस्से में तो बहुत सारी नाओरिक्ता हैं, यानि नाओरिक्ता, अब यह जो नाओरिक्ता सब्ध है, यह आप रोज इस्थमाल करते हो, पर इस तरह से नहीं, जिस तरह से आज हम इसको इस्थमाल करेंगे. हमें ये सिखाय जाता है कि पूरी दुनिया के अंदर बहुत सारी सभ्वेता है और सभ्वेता के नाम से हम इसको जानते हैं और सभ्वेता को अंग्रेजी में बोलते हैं सिविलाइजेशन और अगर सब्वेता को हम पाली में बदलें तो उसका मतलब होता है नागरिकता नागर माने जो होता है वो होता है सब्वे अगर हम नागर किसी को कहेंगे तो कहेंगे सब्वे और सब्वे का मतलब होता है नागर का मतलब होता है सिटी जन यानि जिसको हम आजकल नागरिक बोलते है और अगर हम नागरिकता कर दें नागर का तो बन जाता है सब्भेता citizen, civilization और अगर हम नगर निगम कर दें तो निगम माने होता है कसवा या city और नगर माने होता है नागरिक यानि नागर यानि citizen जो उसके बासिंदे हैं तो सब्भेता हमें बहुत सारी पढ़ाई जाती हैं सिंदु घाटी की सब्भेता हडपा की सब्भेता सब्भेता के नाम से इसको नागरिकता नहीं बोलते पर हम इसको नागरिकता बोलेंगे तो जल्दी समझ में आएगा क्योंकि सब्भेता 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 इतने बदले गए हैं कि छोटी बात भी बहुत जटल हो जाती है तो हडपा नागरिकता यानि हडपा में रहने वाले नाग लोग यानि नाग वंसिया लोग जो हडपा में रहने वाले थे यह हम कहें मोहन जोड़ो की यह हम कहें यहां जो राखी गड़ी चल रहा है उसमें जो मिल रही है बौड़ियां राखी गड़ी की सब्बे था यह हम कहें जो हतीन के अंदर बुद्विहार मिलते हैं उनकी सब्बे था यह हम कहें जो अगरो हमें मिलते हैं बुद्ध बिहार उसकी सब्वेथा जो हर्याणा में मिलते हैं उसकी नागरिक्ता या हम कहें जो मद्ध परदेश कंदर भीम बेट का है जहां बहुत पुराने चित्र है उसकी नागरिक्ता तो हमको जो सिविलाइजेसन या सब्वेता या नारिकता पढ़ाई जाती है वो कुछ पढ़ाई जाती है, कुछ बताई जाती है किताबे हमने लिखी नहीं, हमाये तो लिखने पढ़ने का सारा मामरा खराब ही है बड़ी मुस्किल से हम उनी किताबों को पढ़ रहे हैं और उन किताबों को पढ़ने की बाध्यता यह है कि अगर आप उन किताबों को पढ़के वैसा ही नहीं लिखोगे एक्जाम में तो आपको नमबर नहीं मिलेंगे और आपको नमबर नहीं मिलेंगे तो आप अगले दर्जे में नहीं जाओगे और अगली क्लास में नहीं जाओगे तो उची डिग्री नहीं मिलेगी और उची डिग्री नहीं मिलेगी तो नौक्री नहीं मिलेगी इसलिए बाद्धता हो जाती है कि जो कोर्स हमें बाद्ध दिया हमारे सर पर रख दिया उसको हमें वैसा ही पढ़ना है हम उसमें अपना दिमाग अपनी अकल नहीं लगा सकते अगर अपना दिमाग अपनी अगल या अपनी रिस्टर्स उसमें लगाएंगे तो आपको आउट की बाद होती है तो कहते हैं.. वैदिक सभ्वेता, हैसा और जिकर आता है पर ये जतनी भी सभ्वेता जिटनी भी सभ्वेता के high freeze шum is no, क्याना में वो जैता है और ये नाग लोग रहता हैं सारी तो नाग लोगों का कब्जा हो जाएगा पर नगर या नागरिक या नागरन या नाग या निगम इसको नहीं बदल पाए ये चलते हैं इसका शेहर तो बन गया शेहर बोलने लगे कस्पे बोलने लगे जो उर्दू की भासा है पर नागरिकता नगर ये नहीं बदल पाए इस जो हम बात कर रहे हैं आज दो साल के बाद में, क्योंकि अब तक हम सारी बातें बताते चले आ रहे हैं कि समड क्या है, समड कैसे है, समड कल्चर क्या है, समड धम के बारे में हमने बात की, पर ये समड धम, समड कल्चर, समड एजूकेशन, समड कसक, समड सेनापती, समड हुँ कि जितने भी हम समडों के वारें बात कर रहे हैं आखिर इन सब को इखटा करके क्या बोला जाता है तो हम इसको समड कल्चर कह सकते हैं समड संखती कह सकते हैं समड संस्कती कह सकते हैं पर समड कल्चर और समड संस्क्रती और समड संखती ये किस में आते हैं ये किसका हिस्सा है क्योंकि समड कल्चर के अंदर तो समडों का रहना खाना पीना बोलना भासा चाल उनकी उनकी मत उनके विचार उनकी आडिलोजी वो सब आते हैं उनके गुरू उनके पहनना उड़ना नाचना गाना सब है पर जो सब्भेता है वो समणों की कहा है क्योंकि यह सारा कुछ जितना भी समण संखती आती है वो भी समण सब्भेता का समण नागरिकता का समण citizenship का समण civilization का हिस्सा है तो समण सब्द वहां से गायब है यानि समण सब्भेता के नाम से कोई सब्भेता नहीं है जितनी भी सब्भेता हैं उन सब्भेताओं के अंदर हमारा नाम ही नहीं है और अगर हम पूरी सिवलाइजियसन में हमारा नाम ही नहीं होगा तो हम सिवलाइज है नहीं उसका मतलब हमने कोई सहर ही नहीं बसाया हमने कोई सहर के अंदर कोई डबल्लमेंट किया नहीं तो ये जो दुनिया भर में जो पूरे भारत चेन जो ये अजारों सहर बसे हुए हैं और सोले महा जनपद रहे हैं ये कि हवा में आगे ये सोले महा जनपद हैं इनकी civilization इनकी ना जो नाग लोगों की सभेता है उसका जिक्र कहा है क्योंकि हम जितनी भी सभेता हैं जितनी भी सिविलाइजेशन जितनी भी नागरिक्ता बता रहे हैं वो मरी हुई बता रहे हैं यानि मरे हुए का जिक्र तो है हडबा के अंदर मर गए मोहन जोद्रोलों के अंदर मर गए रा जो मरे हुए मुर्दों को दूसरे नाम से बताये जा रहे हैं, बताये जा रहे हैं, बताये जा रहे हैं, और जिन्दी सब्भेता को, और ये जो 120 करोड़ों जिन्दी सब्भेता हैं, जिन्ते ननागरिकता है, ये क्या हवा में आगे, इनका जिक्र कहा है, इनकी सिविलाइज वेक्ति ऐसा होगा जो बहार से आया तो दस हजार में एक वेक्ति जो बहार से आया उसकी सिविलाइजेशन अदल बदल के बताई जा रही है उसकी सब्भैता बताई जा रही है उसकी नागरिक्ता बताई जा रही है सारी किताबों में पर दस हजार का जिकर गायब है कोई इस सब्भैता है वो समन सिविलाइजियसन है वो समन नागरिकता है और वमनों की तो कोई सब्भैता नहीं है वमनों की तो कोई नागरिकता नहीं है वमनों की कोई सिविलाइजियसन नहीं है आप पूरी हिस्ट्री उठा लेजिए कहीं भी पूरी हिस्ट्री में आपको वमन सब् और वो लोग कोई सेहर बसाय नहीं है अगर सेहर बसाते तो उनकी सब्धता उनकी नागरिकता या उनकी सिवलाई जेसन होती कही ना कही और चुकि वो बसाय नहीं है इसलिए है नहीं और हिस्टी में भी नहीं है और हिस्टी से पहले भी नहीं है और आज भी नहीं है पुरान नाग्रिक्ता के लोग रहने वाले हैं उन निगम में रहने वाले लोग हैं उनके नाम सारे के सारे वही हैं जो समड़ों के नाम चले आ रहे हैं उनके नाम नहीं बदले गाओं के नाम भी वही हैं सहरों के नाम तो अदलते बदलते रहते हैं क्योंकि सहरों के नाम बदलना आ नागरिक्ता से बहुत प्यार करते हैं और गाओं की संखिया साड़े च्छे लाक है आज के समय उस समय भी लाकों में होगी इतना बड़ा भारत है तो गाओं के अंदर से समढ़ सब्वहता समढ़ कल्चर समढ़ सिविलाइजेशन या समढ़ नागरिक्ता इसको नहीं बदल पाए उनके नाम भी वही है उनके लोग गीत भी वही है उनकी भासा भी वही है उनकी कल्चर भी वही है उनका सब कुछ वही है वो अलग बात है कि सब्द बदलते चले गए या उनके सब्द समढ़ में नहीं आए या उनकी भासा समढ़ में नहीं आई पर जो सिविलाइज हैं उन्होंने बदला क्योंकि उनका तो यह धर्म है जो अल्पसंख्यक होता है वो हर अलत में चायता है कि पुरानी बातों को भूल हैं नई शुरुआत करते हैं अगर हमने आपके सात में washing यां तो जाती से हुआ तो जाती भूल जाओ यह कहेगा और वह चाहिए उसको क्योंकि उसको धर्म है उसको बचना है उसका सिकायत नहीं है क्योंकि आदमी जो अल्पसंख्यक होगा वो हर चीज को अपने खाते में अपने हिसाब से मोड़ेगा क्योंकि उसकी कोई civilization है नहीं, उसकी कोई सब्वेता है नहीं, उसकी कोई नागरिकता है नहीं इसलिए वो जो मूल नागरिकता है और जो मूल सब्वेता है उसी पे अपनी छाप लगाता है, उसी को अपने नाम लिखता है साम, दाम, दंड, भेद, चल, कपट चाहे तो प्यार से, चाहे तो डरा के, चाहे तो लालस दे के चाहे तो स्रजिंद करके, चाहे तो किसी भी तरह से वो उस सब्वेता पे अपनी चाप लगाएगा यह पूरी दुनिया में चलता है, इसका ना बुरा मानना है ना अच्छा मानना है, पर हमारे जो सिकायत है, वो अपने स्रमण लोगों से है, कि तुम पढ़ गए, लिख गए, सारा काम बावा साब से करवाओगे क्या, तो कुछ नहीं करोगे, इतनी सी बात समझ में नहीं आती, कि यह जो 120 करोड़ों लोग हैं, 125 करोड़ों लोग हैं, अगर यह हैं, तो इनकी सिविलाइजेशन भी तो है, इनकी नागरिक्ता भी तो है, इनकी सभ्था भी तो है, और अगर वो है तो है कहां? अगर वो नागरिक्ता है, अगर वो सभ्यता है, वो सिवलाइजिसन है और वो इतनी बड़ी है, इतनी विसाल है, सोले महा जन्पत तो अंधो को भी दिखाई देते हैं, वो तो लिख्ट में है, वो तो इतियासिक हैं, अगर हम इतियासी पहले की बात ना करें तब भी तो सोले महा जनपत दिखाई देते हैं उसमें दिखाई देता कि हमारा सब्द क्या है हमारा सद्ध क्या है हमारी सिवलाई जिसन का नाम क्या है हमारी जो नागरिकता उसका नाम क्या है इसको ढूंडने में इतने दिन सोलवा वोलियों बावा साब देखे चलेगे सब कुछ देखे चलेगे फिर क्या दिक्कत है और दूसरे के सब्दों को रट रहे हो दूसरे के सब्दों को तो दूसरे को इस सब्दों में कह देते एक वार यही कह देते कि सिर्मन सभ्यता हमारी है सिर्मन सिविलाइजिसन हमारी है सिर्मन कल्चर करते रहे सिर्मन कल्चर में भी उल्टा बता दिया कि सरम करने वाले हैं और बिड़ा गरख कर दिया यानि बताया भी तो बिड़ा गरख कर दिया तो सारा काम कौन करेगा दो साल लगे हमको उस सारी चीज़ों को खोद के यहां तक पहुंचाने में पूरे दो साल लगे हैं आज इस कंसेप्ट का यह आखरी कंसेप्ट है सिविल आइजन से आगे सब्भेता से आगे नाग्रिता से आगे कोई चीज नहीं है आज अगर हम यह बात तै कर चुके हैं कि हमारी जो सब्भेता है हमारी जो सिविलाइजेसन है हमारा जो नाग्रिता है उसका नाम समण है यानि हम समण सब्भेता के लोग है हमारी सब्भेता समण है जो मरे हुए, दबे हुए, कुछले हुए वो नाम हमने दिये उनको हडपा का नाम हमने दिया हमको मोहन जोड़ो का नाम हमने दिया हमको सिंदु घाटी का नाम हमने दिया उनको पर किसी ने भी समढ़ सब्भेता के मरे होने का नाम नहीं लिया यानि समढ़ सब्भेता जीवित है समर्ड सिविलाइजियेशन जीवित है और बहुत बड़ी संख्या में है 120-125 क्रोड़ों लोग है पर इसको कहो तो सही कि ये समर्ड सभ्यता है समर्ड सिविलाइजियेशन है समर्ड नागरिक्ता है और फिर इसकी जो संख्यती है समल कल्चर चलती है और फिर समल कल्चर में हमारा समल धम आता है समल संग आता है समल गुरू आते हैं समल राजा आता है समल कसक आता है किसान आता है समल हमारा वैद आता है जिसको बेदी बुला करते थे जो बेदता है समल हमारा भैसज्य गुरू आता है भैसज्य आता है समल म सब्भेता का विकास किया है यानि नागरिकता का विकास किया है सिविलाजेसन का विकास किया है हमने तो किया है यहां कोई और तो आया नहीं किसी के नाम कोई प्रेटेंट नहीं और कोई भी आप साहित्य उठा लो बेसक चाहिए साहित्य बदला हुआ भी है उसे भी उठा ल पहिया सबसे पहले हमने बनाया बैल गाड़ी सबसे पहले हमने बनाई जानवरों को साधना सबसे पहले हमने सिखा हमने सिखा हमी तो थे यहां कि खेती किसानी करना हमने सीखा जूता बनाना सबसे पहले हमने सीखा लेदर के सामान बनाने हमने सीखे धनुस बनाना हमने सीखा आतें जो जानवर की आत होती है उसको धनुसकी तांत में लगाना हमने सीखा जो तीर कमाने सीधे तीर कमाने बनाने हमने सीखे जो मकान और जहुपणी बनाने सबसे पहले हमने सीखे धातू सबसे पहले हमने खोजी धातु आने के बाद पत्थर काटे हमने, पत्थर काटे हमने हीटे बनाई, हमने पत्थर की सड़के बनाई, हमने इंडिस्टी के और समान बनाई, धागा सबसे पहले हमने बनाया, धागे का कपड़ा सबसे पहले हमने बनाया, जो लिपियां थी पहले वो जैसे आजकल बनागरी लिपी भी हमने बनाई अक्षर भी हमने बनाए लिखे भी हमने सबसे पहले पत्थरों पर पढ़े भी हमने पढ़ने के संसादा हमने बनाए नियम हमने बनाए संगों के नियम हमने बनाए राजा के नियम हमने बनाए कौन सा काम ऐसा है जो समणों की सभेता में किसी और ने की हो कौन सी चीज ऐसी है जो हमने ना की हो राजा हम थे गुरू हम थे जो अत्तजन वाले थे यानि के इनर स्पेस वाले जो अपनी बॉड़ी की जानकारी हैं ब्यापारी हम थे कोई भी चीज ऐसी नहीं जो समढ़ सब्भेता का हिस्सा ना रही हो समढ़ कल्चर का हिस्सा ना रही हो समढ़ सिवलाजेशन का हिस्सा ना रही हो और हमने ना की हो कोई किसी ने की हो तो लाके दिखा दे कोई किसी ने बनाया हो तो बता दे किस ने तीर कमा धरूस बनाया कब बनाया यह इस पस्ट है हमारे सिस्टम से पता चलता है कि हमारी जो स उसमें बाद के समय में जो काम हम करने वाले थे वही हमारा नाम पढ़ गया जिसको बाद में जाती करते हैं और हमारी सिविलाइजेशन में जिसने काम नहीं किया वो उसके पास जाती नहीं है यानि जिनके पास काम करने की डिगरी होती थी काम करने का नाम होता था वही उनकी आपके जाती पड़ी उत्पती जाती का मत्द मतर्व फद्पती पड़ी और जिन्होंने काम Truck काम नहीं जानते थे जिन्होंने बैटके खाया उनके पास ना जाती है ղाकाम है और राज तक नहीं है किसी पह साहितते में ऑठा लुआ आप किसी होस्थ असे दो साल हमें लगे समझाने में और बजाने में समझाने में नक्यातर को दो से उपर जो संक्ति है जो संस्क्ति उससे पिअर legal." जिसको सब्भेता बोलते हैं वो गजब की है और इस पर कोई चाहिए बहस कर ले कोई चाहिए तो इसको खोज ले इसका नाम समण सब्भेता है अगर इसका नाम समण सब्भेता है तो इसको समण सब्भेता ही कहना चाहिए इसको समण सब्भेता ही कहना चाहिए इसको समण ना जिन्होंने सारे काम की हैं । क्योंकि अगर अगर कोई कस्वा कोई बस बनेगा अगर कोई c काम करना है क्योंकि समण सभ्था से लेके और समणों का जो सम्विधान है सम सब्थ से बहुत सारे सब्था की सब्था की सब्था से बने हुए से समण से स眵िधान तो वहां से लेके और यहां तक नारी की सब्था पर सारी साथ हमारी सब्था अपने ट्थop लगाए हैं अपने नाम बदले जैसे एक सरकार आती है तो सहरों के नाम बदल देती है दूसरी आती है तो फिर कुछ और नाम बदलती है तीसरी आती है तो और बदल देती है सिर्फ नाम बदले जा रहे हैं पर सिविलाइजेसन के मालिक हम ही हैं समढ़ी लोग हैं इस बात को जो लोग समझ गए हैं और जितने ज़्यादा समझ गए हैं वो ज़्यादा खोज करें वो ज्यादा तर्क वितर करें लोगों से, पूछें कि बताओ हम 120 करव लोग की सब्भेटा गई कहां, समढड सब्भेटा का जिक्र क्यों नहीं है? समढड सिविलाजैशन का हैं वो वही की वही है इसलिए हमारे जीतने की गारंटी 10,000 परसेंट है अगर हम सिर्फ एक चमतकारिक सब्द पकड़ लें अगर हम चमतकारिक सब्द अपने नाम के आगे पीछे लिख लें अगर हम हर बात में कहें हमारा जो धम है वो समढधम है कल चुकी बुद्ध की बात होगी और कल बुद्ध पूर्णिमा है तो बुद्ध की बात में साफसा बुद्ध ने कहा है कि वो समढध बुद्ध है यानि के महा समढध है और समढध कल्चर को ही रोने डबलब किया और समढध संखती के समढध सब्धता की वहाक रहे हैं और जितने भी हमारे संतिया मह पाच अंतर मोटे मोटे से हैं जो आप पहचान सकते हों अगर किसी कल्चर के अंदर किसी धम के अंदर किसी गुरू के अंदर गौड है और वो गौड को मानता है गौड की उसमें मानता है तो वो समढ़ सभ्यता का हिस्सा नहीं है अगर कोई चमतकार को मानता है और ऐसी कहान मनुस्य के सुख दुख नहीं है मनुस्य के दुख दूर करने की बात नहीं है तो वह समढ़ सभ्यता का हिस्सा नहीं है वह कोई और हिस्सा होगा अगर कोई यह कहता है कि तस्वीर या मूर्ती या कोई प्रतिक चिन्न वह सबसे उपर है और मनुस्य बेकार है तो वह समढ़ स चाहिए या इस जो तस्वीर है उसको चाहिए या इसके नाम पे चाहिए तो वो समढ़ सब्वताय का हिस्सा नहीं है यह कुछ मोटी मोटी पहचाने हैं जिससे हम समढ़ संत के जो गुरू हैं समढ़ संत के जो संत हैं समढ़ धम के उनको हम पहचान सकते हैं और जो समण धमके नहीं हैं उनको हम अलग करके रख सकते हैं। समण धमके जो संथ हैं उनकी एक सबसे जो कमाल की पहचान है वो यह है कि वो सब को बरावर मानते हैं। और वो खुद भी उसी भेसपूसा में उसी रंग में और उसी तरह से रहते हैं जैसे बाकी साध्रन समन रहते हैं यानि संत में और जो संत کے अनुयाई हैं, उनके रहें से औ खान पीन उठने बैठने में कोई अंतर कोई भेद नहीं होगा वो बुलकुस सेम रहते हैं इसका सबसे सटी को धारन आप देख दिख सकते हो जो समण पर्मपरा के समण धम के जो गुरु है बुद्ध उनका जानकारी में स्थान उपर हो सकता है वो सबको पढ़ाते हों क्योंकि ग्यान उनको प्राप्थ हो गया सब को ग्यान बाढ़ते हों, वो अलग बात है, वो उनका काम था, उनका कर्तव है था, उनने पूरा किया, पर रहन सेन सारे भिक्कों की तरह था, जैसे चीवर वो पैंते थे, बलकन वो तो और भी घटिया चीवर पैंते थे, कूडों पर पड़े हुए कपलों का पांसु कू सब्सक्राइब गुष्र जैसे रविदाजी हैं, अपना काम भी कर रहे हैं और लोगों को जानकारीब दे रहे हैं ये समढ़ धम संत के जितने भी लोग हैं, समढ़ धम की परंपरा के, इनकी बड़ी खास बात है इसलिए आप इनको पहचान लोगें, तो जहां भी समढ़ धम की परंपरा के गुरू मिलें उनकी बात सबकी एक है, उनका रहना, पीना, खाना अलग-अलग हो सकता है उनका तरीक अलग हो सकता है, पर वो हैं सारे समढ़ धम के संत तो आपने ये मान के नहीं करना है, कि वो समढ़ धम के संत नहीं है आपने ये मान के चलना है, कि वो हमारे समढ़ है, और समढ़ धम के संत है उनकी कोई परंपरा अलग हो सकती है, पर उनके हैं आना जाना आरहम करना चाहिए उनको बताना चाहिए कि हम सब समण हैं, ये हमारे समण संत हैं और हम सबर्द सब्वहता के लोग हैं इस से हमारा जीतना बहुत आसान हो जाएगा और बढ़िया हो जाएगा क्योंकि दो साल पूरे हुए हैं तो दो साल में आज ये जो कंसेप्ट है इसका भी लगबग आज पूरी तरह से ये समाप्त हो गया क्योंकि इसके बाद सिर्फ हम इस पर रिसर्च करेंगे समण सब्वहता के ओपर, जो समण हमारी सिवलाइजियसन है और जो समण हमारा नागरिता है अब इसके ओपर रिसर्च चलेगी पूरे जीवन भर हमारे लोगों से और बाची चलेगी समण सब्वहता को हम डबलब करेंगे, समण सब्वहता में सब ही जाती है समण कल्चर भी आती है, समण धम भी आता है, समण गुरु भी आते हैं, समण रहनसेन भी आता है, समण शेहर भी आते हैं, समण देश भी आता है, समण राजा भी आते हैं, समण वेग्यानिक भी आते हैं, समण संथ भी आते हैं, समण इसी भी आते हैं, समण ब्यापारी भी आ कि अच्रांती बनांगे रखें। बाहर से कोई आदमी आता है नए आदमी आता है या किसी नए आदमी से आप बात करते हैं। यह एक्समेंस हुनमे क्या हैं, यहां कि लोग आएंगे वो आपकी तरह पक Form सब्सक्ताने बहेंखें। जल्दी जानकारी जानगे तो जानकारी आगे देनी है, अब हमें अपने संतों का वो काम करना है कि हमें शांती के साथ लोगों को जानकारी देनी है, धमका समनगंथ देना है, और भी एक इंट्रोटक्टी समनगंथ आने वाला है छोटा सा वो देना है, अक्वार है वो देना क्या है वो कितना जानता है कितना समझ गया वो कुछ भी बोले आपको चिंता करने के आउश्कता नहीं है उसके बोलने से समढ़ सब्भेता के हिलती नहीं है उसके बोलने से हमें ये पता चलेगा कि वो कितने अंधिरे में है और कितने उजाले में है जब बोलेगा नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा तो उसको धहरे से सुनेंगे नहीं वह आपकी बात नहीं सुनेगा ताइम लगेगा इसमें किसी के यहां जैंगे तो भी ये काम बहुत धिरे-धिरे से करने का है पर समय कम है इसलिए टेज करने का है और ये काम अब रुकने वाला नहीं है बहुत फीड़बेक लिए आज मैंने बहुत फॉन किये फीड़बेक ये मिला कि समर्संग जिस रफ्तार से और जिस तरीके से काम कर रहा है और वो भी बिना किसी मदद के ना तो हम कोई बाहरी पैसा लेते हैं ना ही हमें कोई मीडिया वाला सपोर्ट करता है ना ही कोई हमारा जो चैनल है वो आके पूसता है कि क्या समर्संग ये क्या नहीं है जो नेता लोग हैं वो गुरुद हागे सारे सारे क्योंकि काम तो हमने स्टार्ट किया था नेताओं को जोडने का संग्ठनों को जोडने का पर हम उसमें फेल हो गए हम इस बात को सुकार करते हैं कि हम नेताओं को और संग्ठनों को नहीं जोड़ पाए हमने बहुत खुसामत की अभी भी कर रहे हैं फिर कारिकम लगाया है चौटे तारिका आएंगे ठीके बात करेंगे उनका एहम और वहम बहुत जादा है वो हमको भी जवरिश्ती संग्ठर बनाने में लगे पड़े हैं वो बार बार कहते हैं यह भी संग्ठर यहां किसना किसी का नाम बताते रहते हैं कहते हैं उत्रपरदेस में जाओगे तो कहेंगे कि उत्रपरदेस के लोगों का संग्ठन है दिल्ली में कहें तो दिल्ली के लोगों का संग्ठन है मैं नाम नहीं नहीं तिडियरा पर वो नाम ले लेके बोलते हैं महाराश्ट में जाओगे तो महाराश के लोगों का है गुज साथ में बिना लड़े बिना जगड़े क्योंकि एक वार आप लड़ोगे तो व्यक्ती चला जाता है फिर उसको साधने में बहुत टाइम लगता है इसका नुकसान हम बहुत उठा चुके हैं दो साल में ये काम बहुत आगे बढ़ जाता अगर हम थोड़ा सा पहले इस बात क के आंदुलन में सिंघल कहानी एक नहीं मिलती जब कभी नहीं उनका ना कोई और वहमता वहमता वो सुनते थे सामने सामने वाले को जज़्च करते देखते थे कहमारे काम का है नहीं वहीं हमें शीकले है आएंगे या हम लोग जाएंगे जुड़ता तो ठीक है और नहीं जुड़ता है तो वेट करेंगे और बहुत लोग है एक सो बीस क्राड़ों लोग है अगर एक वेक्ति नहीं जुड़ता है तो दूसा जुड़ेगा दूसा नहीं तो तीसा जुड़ेगा अगर दो साल तक लगातार हम जूम पर जुड़ रहे हैं तो इस साल के अंदर हर संग्ठन के आदमी ने इस कंसेप्ट में जितने छेद की हम उनके शुक्र गुजार हैं जितने भी उन्होंने कि हमने ठोक पीट के ठीक कर लिए हम कम्या ढूंडते रहते हैं अपनी कम्यों को दुर्स करते रहते हैं और कम्या सीखते रहते हैं यह लगाता है चलता रहेंगा. हर व्यक्ति या कोई भी चीज परफेक्ट नहीं होती, लोग उसको परफेक्ट बनाते हैं. अगर कोई व्यक्ति हमें गाली दे तो हम गाली कारण ढोना चाहिए, ना कि हम उस पर चल बैठें कि तो उन्हें हमें गाली को दूए? कि अगर गाली हम गाली के लाइक हूंगे टब ऻिए रहा है, अगर हम Gाली के लाइक नहीं है तो वो गाली क्यों क्यों देगा इसलिए अपने आपको देखना है और अपने काम-NITर करते जाना है और काम करने की स्पीड बढ़ाते जाना है जो 14 तारिक का महां लगेगा संग्ठनों का उसमें कोशिच करने के ज़्यादा संग्ठन आए और 13 तारिक को हमारा हाउस लगेगा उस हाउस में बड़े प्लान आएंगे इसलिए जितने भी लोग हैं वो नागपुर जाने का रिवेशन करा लें क्योंकि सारे संग्ठनों नागपुर में जाएंगे वहां बड़ा प्लान होगा बाचित होगी वहां तो संग्ठन के सारी लोग होंगे उससे अच्छा होता है उससे क्या होता है कि प्लान को नहीं आई क्या क्या नहीं आई दो साल की पूरी समक्षा होगी वहां पर और वह समय आ गया इस नहीं है नागपूर जाने की सब अपनी टिकेट बुक करा लें और कटके सर एक दिन में बता देंगे आपको उसी के साब से आप करें मेरे इन सब्दों में अगर किसी को कोई पर समध मागरू मासंत समध बुद्ध का जरब दिन भी है और पिन्बत यानि के दिन भी है और उनका डिवति यानि कि जो उनको बोध हुआ घ्यान हुआ है जाаки दिव्त वह भी है इसकी सब को मंगल कामना ऐ जो कल दिल्ली में बुद्ध की हस्तियां देखने के लिए आजाये वहांबgram विए टीके भिद्र फेरी है बुद्ध पूर्ण वोल दीन फिरी होता है ऐट वे तक महां पहुंच जाएं आट वे तक आजएं की वाह पे ख्यों है उसके बाद में विदेश मंत्राल है उसके सामने ही नेशनल म्यूजियम है पैदल का पांच मर्ड का रास्ता है वहां सारे मिलेंगे वहां बुद्ध की अठारे 22 साथ हड़ियां है वहां रखी हुई है उनको देखें उससे आपको यह पता चलेगा कि जो बुद्ध है वो एथियासिक है वो कालपनिक नहीं है क्योंकि जिस भी व्यक्ति की अस्थियां मिलती है हड़ियां मिलती है वो एथियासिक होता है कालपनिक नहीं होता है जो कालपन हैं तो उनकी रिलेक्स यानि उनकी अस्तियां उनकी हड्डियां देखने के लिए जो लोग आना चाहें अपना खाना वाना साथ लाएं वैसे जरूत नहीं है क्योंकि वहां घंटे का कायक्रम होता है मोबाइल अंदर होता है मोबाइल से फोटो कहीं सकते हैं कुछ लोग तो झाल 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 झाल